नमस्कार, मैं हूं सुनील बॉबी। Magadh Samvaad में आपका स्वागत है। हर पहल आपके साथ।
शिक्षक एकता जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ जिंदाबाद जिंदाबाद।
शिक्षक एकता जिंदाबाद। शिक्षक एकता जिंदाबाद।
शिक्षक एकता जिंदाबाद। परिवर्तनकारी शिक्षक संघ एकता जिंदाबाद।
नियोजित शिक्षकों के लिए बिहार के औरंगाबाद जिला में शिक्षा विभाग कार्यालय में भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है। एरियर के नाम पर शिक्षकों को ठगने का काम किया जा रहा है। एरियर मुद्दे को लेकर पदाधिकारियों, कर्मचारियों और बिचौलियों के द्वारा हाई प्रोफाइल ड्रामा किए जा रहे हैं। जब शिक्षक प्रतिनिधि औरंगाबाद जिले के शिक्षा विभाग के जिला शिक्षा पदाधिकारी डीपीओ स्थापना से मिलते हैं तो उनके द्वारा एक ही बात कहा जाता है कि एरियर के लिए अलॉटमेंट अभी नहीं है, पैसे की कमी है। आखिर पैसे की कमी है, अलॉटमेंट नहीं है, तो औरंगाबाद जिला में सैकड़ों शिक्षकों का एरियर का भुगतान किस मद से किया गया? क्या पदाधिकारी अपने घर से उनको भुगतान किए? यहाँ पर औरंगाबाद जिले में परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ के द्वारा यह मांग किया जा रहा है कि वेतन की तरह नियोजित शिक्षकों को जो 2017 से अंतर वेतन बकाया है, एक मुश्त भुगतान किया जाए। इसको लेकर परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ के जिला अध्यक्ष विजय कुमार सिंह के नेतृत्व में विगत 29 दिसंबर को औरंगाबाद जिले के प्रत्येक प्रखंड के बीआरसी कार्यालय के समक्ष एक दिवसीय जोरदार धरना प्रदर्शन किया गया। अब तक मैं बता दूं कि धरना प्रदर्शन के बाद भी शिक्षा विभाग में किसी प्रकार से एरियर को लेकर कार्य नहीं शुरू किया गया है। इतना जरूर है कि शिक्षक जो हैं अपना एरियर प्रपत्र बीआरसी में जमा कर रहे हैं, लेकिन बीओ के द्वारा, प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी के द्वारा जिला में उपलब्ध नहीं कराया गया है। जबकि अगर सूत्रों की माने, शिक्षकों की बात माने तो विभिन्न प्रखंडों से कुछ कुछ शिक्षकों का एरियर का प्रपत्र बिचौलियों के माध्यम से कुछ वैसे लिपिकों के द्वारा पैसे लेकर वैसे शिक्षकों का भुगतान किया गया है, लेकिन एक मुश्त जो परिवर्तनकारी के द्वारा मांग है उस पर अभी तक सार्थक पहल नहीं किया जा रहा है। जब प्रतिनिधि जाकर जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला कार्यक्रम पदाधिकारी से बात करते हैं तो उनके द्वारा एक ही बात कहा जाता है कि औरंगाबाद जिला में नियोजित शिक्षकों के लिए अलॉटमेंट नहीं है। शिक्षक भी नहीं चाहते हैं कि धरना प्रदर्शन करें, आंदोलन करें, लेकिन मजबूरी है। पेट के भूख के कारण अपने कमाए हुए पैसे को लेकर शिक्षक परेशान होते हैं और अंतोगत्वा व धरना प्रदर्शन करने के लिए आगे आते हैं। शौक नहीं है, हम तमाम नियोजित शिक्षकों को ऐसा शौक नहीं है कि हम धरना प्रदर्शन करें। बात इस बात को लेकर है कि भ्रष्टाचार इतना चरम सीमा पर है कि सीधा मुंह पदाधिकारी शिक्षकों से बात करना पसंद नहीं करते हैं। कमाया हुआ पैसा के लिए शिक्षकों को दर दर भटकना पड़ता है और तब जाकर कहीं भुगतान हो पाता है। वेतन की बात करें तो वेतन का पैसा जिले में उपलब्ध रहने के उपरांत भी समयानुसार भुगतान नहीं होता है। जहां तक जानकारी होती है, एसएसए के वेतन अभी बताया जाता है कि नहीं आया है, फिर बताया जाता है कि आया है, ठीक है, आने पर ही भुगतान होगा। लेकिन जियो मद, जियो भी मद का जो वेतन है वह फरवरी माह तक उपलब्ध है, फिर भी अब तक जो है आज तक मात्र नवंबर माह का ही वेतन मिल पाया है। आखिर लेट लतीफ़ क्यों? जब शिक्षकों से काम लेने के लिए आप उत्साहित करते हैं तो उन्हें आर्थिक रूप से भी मुक्त करना जरूरी होता है। अगर भ्रष्टाचार पर रोक नहीं लगाया गया, अंकुश नहीं लगा, तो परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ के द्वारा आगामी 19 जनवरी 2019 को जिला शिक्षा कार्यालय के समक्ष महा आंदोलन एरियर और स्नातक प्रोन्नति को लेकर किया जाएगा। अगर उससे भी बात नहीं बनी तो परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ औरंगाबाद के द्वारा अनिश्चितकालीन डीईओ कार्यालय में तालाबंदी और आमरण अनशन भी किया जाएगा। स्थिति यह है कि कुछ जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय के किरानियों के द्वारा शिक्षकों से पैसा उगाही का भी काम कर एरियल का भुगतान कराया जा रहा है। तब तो दर्जनों सैकड़ों शिक्षकों का एरियर भुगतान हुआ है, लेकिन जब प्रतिनिधि उनसे बात करते हैं तो उनका सीधा जवाब होता है कि पैसे नहीं हैं, कहाँ से भुगतान करें। मैं पूछना चाहता हूँ ऐसे पदाधिकारियों से जो कहते हैं कि अलॉटमेंट नहीं है, अलॉटमेंट नहीं है तो आखिर करीब करीब 300 शिक्षकों का एरियर भुगतान हुआ अब तक कैसे? क्या वह अपने घर से पैसे का भुगतान किए हैं? इनको जवाब देना होगा।
आज औरंगाबाद जिला में विभिन्न संगठनों के द्वारा औरंगाबाद के शिक्षा कार्यालयों में भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन छेड़ दिया गया है। परिवर्तनकारी भी लगातार आंदोलन कर रहे हैं। प्रखंड से लेकर जिला मुख्यालय में आंदोलन की आगाज हो चुकी है। अब देखना यह है कि पदाधिकारी के द्वारा शिक्षकों का शोषण कब बंद होता है। अगर शोषण बंद नहीं हुआ तो शिक्षक भी दृढ़ संकल्पित हो गए हैं कि हम अपना हक लेकर रहेंगे और जो भ्रष्टाचार कार्यालय में फैला हुआ है, चरम सीमा पर पहुंचा हुआ है, उस पर अंकुश लगाने का हम काम करेंगे। अब हमें इंतज़ार करना होगा कि क्या जिला शिक्षा पदाधिकारी, जिला कार्यक्रम पदाधिकारी के द्वारा 19 जनवरी से पहले एरियर और स्नातक प्रोन्नति दिया जाता है या फिर इस मामले को ठंडे बस्ते में रखा जाता है। खैर कुछ भी हो, लेकिन परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ औरंगाबाद के द्वारा शंखनाद किया हुआ जो घोषणा है कि आगामी 19 जनवरी से जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय में तालाबंदी कर धरना प्रदर्शन किया जाएगा, वह होगा। और जो एरियर के नाम पर जो साजिश रची जा रही है, जो हाई प्रोफाइल ड्रामा हो रहा है, तत्काल उस पर रोक लगाना जरूरी है।
परिवर्तनकारी प्रारंभिक शिक्षक संघ जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। जिला अध्यक्ष जिंदाबाद जिंदाबाद। नियोजित शिक्षक जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद।